गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे हिंदी व्याकरण में उपसर्ग एवं प्रत्यय। तो उपसर्ग को इंग्लिश में कहते हैं प्रीफिक्स एंड प्रत्यय को इंग्लिश में कहते हैं सफिक्स। यहाँ पे कुछ वाक्य दिए हैं, जैसे मुझे आहार बांटने का काम सौंपा गया। रोहन ने सोहन के सिर पर ज़ोर का प्रहार किया। उसकी माँ उसे निहार रही थी। प्रातःकाल उद्यान विहार के लिए जाऊँगा। तो यहाँ जो शब्द है आहार, फिर प्रहार, निहार, बिहार, इन सभी शब्दों के अंत के जो दो अक्षर है वो क्या है? हार। और प्रारंभ में ये दूसरे अक्षर है, जैसे आ, प्र, नी, बी। और इन उपसर्गों के जुड़ने के कारण इनके अर्थ में परिवर्तन हो गया है या अर्थ की विशेषता बता रहे हैं। तो उपसर्ग क्या है? ऐसे शब्दांश जो किसी शब्द से पहले लगकर उस शब्द के अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं, उन्हें उपसर्ग कहते हैं। अब जैसे है सम प्लस गीत तो क्या हो जाएगा? संगीत। खुश प्लस बू, खुशबू। तो यहाँ पे सम एवं खुश शब्दांश है जो शब्दों से पहले जोड़कर उनके अर्थ में परिवर्तन या विशेषता ला रहे हैं। हिंदी में उपसर्ग को तीन भागों में विभाजित किया गया है, संस्कृत के उपसर्ग, हिंदी के उपसर्ग और उर्दू के उपसर्ग। सबसे पहले हम पढ़ेंगे संस्कृत के उपसर्ग। तो संस्कृत के उपसर्ग क्या क्या होते हैं? अ, अप, अव, अनु, अधि, प्रति। जब उन्हें उनसे शब्द रचना की जाती है तो अ प्लस लौकिक क्या हो जाता है? अलौकिक। अ प्लस ज्ञान, अज्ञान, अ प्लस अथा अथा। इसी प्रकार इन सभी उपसर्गों से इस तरह से शब्द रचना की जाती है। उसी प्रकार संस्कृत में और कौन कौन से शब्द हैं जिनको उपसर्ग के रूप में प्रयोग किया जाता है? अति, आ, उत, स, निह, नी, प्र, वी और दु। और इस प्रकार से उनकी शब्द रचना होती है। अब हम पढ़ेंगे हिंदी के उपसर्ग। हिंदी में अ तो अनाथ, अकाल, अपूर्ण, अन तो अन प्लस वन क्या हो जाएगा? अनबन। अन प्लस होनी, अनहोनी। उसी प्रकार उन, अध, कु, औ, भर, बिन और पर उपसर्ग शब्दों का प्रयोग करके इस प्रकार से शब्द रचना की जाती है। अब पढ़ेंगे उर्दू के उपसर्ग। उर्दू के उपसर्ग क्या हैं? खुश, कम, बद, सर, ला, हम, बे, हर। तो खुश दिल, कम अक्ल, बदनाम, सरताज, लाचार, हम शक्ल, बेरहम, हरदम। तो इस प्रकार उर्दू के उपसर्ग शब्दों का प्रयोग करके शब्द रचना की जाती है। अब हम पढ़ेंगे प्रत्यय के बारे में। जो शब्दांश किसी शब्द या धातु के अंत में जोड़कर नए शब्दों का निर्माण करते हैं उन्हें हम प्रत्यय कहते हैं। जैसे बूढ़ा के अंत में हम पा लगाएँगे तो क्या हो जाएगा? बुढ़ापा। बच के अंत में हम पन लगाएँगे तो बचपन। तो उपयुक्त शब्दों में शब्दों के बाद पा, और पन शब्दांशों के जुड़ने से उनके अर्थ पूरी तरह से बदल गया। अतः ये शब्द क्या है? प्रत्यय। तो प्रत्यय की परिभाषा क्या हुई? ऐसे शब्दांश जो शब्दों के अंत में जुड़कर उनके अर्थ को पूरी तरह से बदल देते हैं, प्रत्यय कहलाते हैं। अब हम पढ़ेंगे हिंदी में प्रयोग होने वाले प्रत्यय। तो संज्ञा बनाने वाले प्रत्यय कौन है? पन, आहट, ता, तो। जैसे पन से बालपन, लड़कपन, आहट से कड़वाहट, गर्माहट, ता से शिशुता, कटुता, तो से देवत्व, व्यक्तित्व। उसी प्रकार ईमा, आई, आन, आस से भी इस प्रकार से शब्द का निर्माण किया जाता है। अब विशेषण बनाने वाले प्रत्यय कौन है? वान, ईला, दार, वाला, इन, आरी, आलू, आऊ। जैसे धनवान, चमकीला, जमींदार, दूध वाला, रंगीन, पुजारी, दयालु, कमाऊ। उसी प्रकार इक, एरा, गर, शाली, खोर, इय, इत, आ से भी क्या बनते हैं? प्रत्यय शब्द बनते हैं। अब क्रिया का बोध कराने वाले प्रत्यय क्या हैं? ता, जैसे सोता, जागता, चलता, लिखता, ये क्रिया शब्द हैं। ना, सोना, खाना, चलना, हिलना, कर से सोकर, उठकर, चलकर, फिर या से पाया, खोया, सोया, आ से चला, गिरा, खिला। क्रिया विशेषण बनाने वाले प्रत्यय कौन से हैं? तह से स्वतः, साधारणतः, अतः, विशेषतः, था से चौथा, सर्वथा, अन्यथा, पूर्वक से दयापूर्वक, शांतिपूर्वक, क्रोधपूर्वक, तया से विशेषतया, साधारणतया, उदाहरणतया। पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाने वाले प्रत्यय क्या है? इका। तो नायक में हम इका लगाएँगे तो नायिका, लेखक में हम इका लगाएँगे तो लेखिका। उसी प्रकार इन शब्द का कहार में का इन जोड़ेंगे तो कहारिन, सुनार में इन जोड़ेंगे तो सुनारिन, ती गिर में ती जोड़ेंगे तो गिरती, खा में ती जोड़ेंगे तो खाती, लिख में ती जोड़ेंगे तो लिखती। इस प्रकार ई, ईया और आनी से पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाया जाता है। अब वचन का बोध कराने वाले प्रत्यय क्या है? या में चंद्रबिंदु और ए में चंद्रबिंदु। तो बेटिया, चूड़िया, चिड़िया, रातें, सड़कें, पुस्तकें, किताबें। उसी प्रकार गुना और हरा से दुगुना, चौगुना, इकहरा, दोहरा। तो ये संख्या का बोध कराने वाले प्रत्यय हैं। तो आज हमने उपसर्ग एवं प्रत्यय पढ़ लिया है। अब इसके जो प्रश्नोत्तर हैं वो मैं आपको सेंड करूंगी, उसे आपको अपनी कॉपी में लिखना है और याद करना है।